जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Unique Gyan में। आज हम BA 4th semester sanskrit में हमारे syllabus में लगे हुए महान महाकवि आचार्य भामह जी का जीवन परिचय अच्छे से समझेंगे और जानेंगे, क्योंकि यह हमारे syllabus में है। आचार्य भामह, दंडी, वामन, ये सब के बारे में हमें पढ़ना है। तो आज हम भामह जी के बारे में अच्छे से पढ़ेंगे, उनका जीवन परिचय अच्छे से समझेंगे। संस्कृत साहित्य में साहित्यकारों की एक शैली परंपरागत चलती है कि लेखक या कवि अपनी रचनाओं प्रभुत्व को चरमोत्कर्ष पहुंचाने के लिए अपना विशेषाधिकार नहीं रखते। फिर भी आचार्य भामह का जन्म 20वीं शताब्दी के अंतर्गत एक कश्मीरी बौद्ध परिवार में हुआ था। इनके पिता का नाम ब्रो रक्रिल गोमिन था, जो कि एक बौद्ध अनुयायी थे। यह एक बहुत ही महान संस्कृत भाषा के सुप्रसिद्ध आचार्य थे, महाकवि थे। और इनका जन्म कहाँ पे हुआ था? इनका जन्म हुआ था 20वीं शताब्दी के अंतर्गत कश्मीर के एक बौद्ध परिवार में हुआ था। और इनके पिताजी का जो थे उनका नाम था ब्रो रक्रिल गोमिन था, और इनके पिता जो थे वह एक बौद्ध अनुयायी थे। आचार्य भामह संस्कृत भाषा के सुप्रसिद्ध आचार्य थे। भामह 300 ईस्वी से 600 ईस्वी के मध्य हुए थे। मतलब उनका जन्म कब हुआ था? 300 ईस्वी से 600 ईस्वी के मध्य हुआ था। आचार्य भरत मुनि के बाद प्रथम आचार्य भामह ही हैं। उन्होंने अपने काव्य अलंकार ग्रंथ के अंत में अपने पिता का नाम रकृत गोविंद बताया है। उन्होंने अपने काव्य के ग्रंथ में क्या अपने पिता का नाम बताया हुआ है? रकृत गोविंद। और आचार्य भरत मुनि जी के बाद आचार्य भामह ही हुए हैं, प्रथम आचार्य भामह ही हुए हैं। किसके बाद? आचार्य भरत मुनि जी के बाद। बहुत ही अच्छे से आपको समझना है कि उनका जन्म कब हुआ था। 300 से 600 ईस्वी के मध्य हुआ था। उनका जन्म कहाँ हुआ था? कश्मीरी बौद्ध परिवार में हुआ था। और उनके पिता का नाम क्या था? रक्रिल गोमिन था। और वह बहुत ही अच्छे बौद्ध के अनुयायी थे, बौद्ध प्रचारक थे। इन्हें अलंकार संप्रदाय का जनक कहते हैं। किसे? भामह जी को, आचार्य भामह जी को अलंकार संप्रदाय का जनक कहते हैं। काव्यशास्त्र पर काव्य अलंकार नामक ग्रंथ उपलब्ध है इनका। अगर काव्यशास्त्र की बात करें तो उनमें इनका काव्य अलंकार नाम का ग्रंथ उपलब्ध है। यह अलंकार शास्त्र का प्रथम उपलब्ध ग्र-, ग्रंथ है। शास्त्र का प्रथम उपलब्ध ग्रंथ कौन सा है? काव्यालंकार। किसने लिखा हुआ है? आचार्य भामह जी ने लिखा हुआ है, जो कि विंशति बीसवीं शताब्दी के आरंभ में प्रकाशित हुआ था। कब प्रकाशित हुआ था काव्यालंकार? 20वीं शताब्दी के प्रारंभ में। किसने लिखा? आचार्य भामह जी ने लिखा है। और यह अलंकार शास्त्र का पहला ग्रंथ था। आगे हम देखेंगे काव्यालंकार के अलावा काव्यशास्त्र पर आचार्य भामह ने दूसरे ग्रंथ का भी प्रणयन किया था, लेकिन इस तर्क से सभी विद्वान सहमत नहीं हैं। यहाँ उन लक्षणों को उद्धृत किया जाता है, मतलब उनके बारे में बताया गया था। वह उन जो उन्होंने दूसरा ग्रंथ लिखा हुआ था उससे जो विद्वान बहुत से थे वह सहमत नहीं थे। आगे हम देखेंगे इनकी साहित्यिक रचनाओं के बारे में पढ़ेंगे। अलंकार के प्रणेता आचार्य भामह की एक प्रमाणिक रचना का नाम काव्य अलंकार है। उनके प्रमाणिक रचना जो है आचार्य अलंकार की एक तो यह प्रणेता है कौन, आचार्य भामह जी, और उनका जो रचना है काव्य अलंकार, जिसमें कितने छह परिच्छेद तथा तीन सौ अट्ठानवे श्लोकों का समावेश है। इनके काव्य अलंकार में कितने परिच्छेद हैं, छह परिच्छेद तथा तीन सौ अट्ठानवे श्लोक इसमें हैं। इसके प्रथम परिच्छेद में काव्य के प्रयोजन, स्वरूप एवं भेद का वर्णन किया गया है। दूसरे में गुण, तीसरे में अलंकार, चतुर्थ में एकादश काव्य दोष, पंचम में प्रमाण तथा षष्ठ परिच्छेद शब्द शुद्धि वर्णित है, जिस कारण आचार्य भामह का काव्य अलंकार एक सर्वोत्कृष्ट रचना है। पहले में क्या है, उनके पहले काव्य के प्रयोजन में स्वरूप है, उनमें भेद का वर्णन किया गया है। दूसरे में गुण है और तीसरे में अलंकार है, चतुर्थ में एकादश काव्य दोष, पंचम में प्रमाण तथा षष्ठ में परिच्छेद है। और इन्हीं चीज़ों के कारण काव्य अलंकार आचार्य भामह जी का एक सर्वोत्कृष्ट रचना मानी जाती है। आगे हम देखेंगे आगे हम देखेंगे इनकी साहित्यिक शैली के बारे में। हम संस्कृत में हमारे सिलेबस में जो आचार्य जितने भी लगे हुए हैं, सर्वप्रथम हम उनके जीवन परिचय के बारे में जानेंगे, उनकी रचनाओं के बारे में, उनकी साहित्यिक शैली के बारे में एक एक वीडियो आपको प्राप्त हो जाएगी। इसलिए आप चैनल पर बने रहें, चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि आने वाली सभी वीडियोस आपके लिए बहुत उपयोगी होंगी, क्योंकि सभी चैप्टर्स यहाँ पर कराए जाएंगे। अब हम जानेंगे आचार्य भामह जी का जो है साहित्यिक शैली। अगर इन सभी classes की अगर आपको PDF चाहिए हो तो आप TELEGRAM चैनल हमारा ज्वाइन कीजिए, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आचार्य भामह ने संस्कृत साहित्य की उन्नति में अपना अद्वितीय योगदान दिया है। जिस प्रकार नाट्य शास्त्र के प्रथम आचार्य महर्षि भरत मुनि हैं, उसी प्रकार अलंकार शास्त्र के परम आचार्य भामह को कहा जाता है। यह हमने आपको बताया आचार्य भामह जी के बारे में। बहुत ही कम समय में उनके बारे में इतना ज्ञान कि उसमें से क्या पूछा जा सकता है, यही सब पूछा जाएगा आपके अगर इनके बारे में पूछा जाता है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाली वीडियोस आपको प्राप्त होती रहें। धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में।